Hello everyone, how are all. मेरे प्यारे ऑनलाइन बच्चों को मैं मनीष शर्मा आ, कोटा से आपको प्यार भरा नमस्कार भेज रहा हूँ। आ, ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ उन बच्चों के लिए जो क्लास टेंथ से क्लास इलेवेंथ मूव कर रहे हैं। हेंस इलेवेंथ क्लास स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ और ये Orientation वीडियो है जिसमें मेरे जो क्लास इलेवेंथ के जो कोर्सेज शुरू हो रहे हैं दोनों ही JEE के लिए और NEET के लिए, वो कोर्सेज कैसे रहेंगे, उसमें क्या रहेगा, उसका प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा, किस तरीके से वो year long semi live nature में वो कोर्सेज आप तक पहुँचेंगे, उसको समझाने के लिए ये Orientation वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। तो इनकेस अगर आप टेंथ से इलेवेंथ मूविंग नहीं है, that means अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं या थर्टीन में हैं, that means tenth के बोर्ड के एग्जाम पिछले साल लिखा या इस साल लिखा, तो ये वीडियो आपके लिए उतना रेलिवेंट नहीं है। उनके लिए मैंने अलग से और वीडियोस, Orientation वीडियोस बनाए हैं। तो आ, केवल और केवल स्पेसिफिकली मैं tenth to eleventh moving students की बात कर रहा हूँ, ठीक है भाई बच्चों। तो केवल उन्हीं बच्चों के लिए इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे और उनसे बात करेंगे, क्योंकि आ, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, मैं भी जब क्लास टेंथ में था और क्लास टेंथ से इलेवेंथ में जब गया तो मुझे झटका लगा। और वो झटका इसलिए लगा क्योंकि बुक्स का जो साइज़ है वो अचानक अचानक कितने टाइम्स हो गए ये भी मैं काउंट नहीं आ, कर पाने की स्थिति में था। बुक्स जो बहुत ही पतली पतली बारीक बारीक सी किताबें थी, जो फाइनाइट थी, गिनी जा सकती थी, वो अचानक उसका साइज़ बढ़ गया। और अगर आपने IT में से किसी भी एक स्ट्रीम की मन में ठानी है और अगर उन एरियाज़ की अगर आप बुक्स देखें जो मार्केट में अवेलेबल हैं, अरिहंत की या बाकी दूसरे सिंगेज के पब्लिकेशंस की जो अवेलेबल है, तो वो जो साइज़ है बुक्स का वो एकदम डराने वाला है। तो पहला जो बच्चा टेंथ से इलेवन जाता है तो उसको जो झटका लगता है, मैं सबसे पहले उसी को एड्रेस करूँगा। तो इनकेस अगर आपने मान लेते हैं कि छोटी क्लास में एट्थ में, नाइन्थ में, टेंथ में अगर आपने किसी एग्जाम की या किसी नेशनल या इंटरनेशनल लेवल किसी एग्जाम की अगर प्रिपरेशन नहीं की है पहले, क्योंकि बच्चे कर रहे हैं अब इस वजह से, और मान लेते हैं कि आप एक बच्चे हैं जो ईमानदारी से जिसने टेंथ बोर्ड का एग्जाम लिखा है, तो पहला आपको झटका लगेगा। अगर आप इवन बोर्ड की भी बुक्स को देखें तो आपको झटका लगेगा, ठीक है जी। ये मैं बात आपसे इसलिए शेयर कर रहा हूँ सो that आप इस बात को समझ जाएं कि अब आपकी जो स्टडी मेथडोलॉजी है, जो पढ़ने का तरीका है, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन, उसमें अब अंतर आ जाएगा, है ना भाई। टेंथ तक आप जिस तरीके से पढ़ रहे थे और अब आपको जिस तरीके से आगे पढ़ना है, दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। ये चेंज जितनी जल्दी आप एक्सेप्ट कर लें, जितनी जल्दी इस चेंज को इम्बाइब कर लें, उतना आपकी सेहत के लिए अच्छा है, नहीं तो मुश्किल होती जाएगी। ज़्यादातर जो बच्चे ट्वेल्थ में है, आप अगर आपके कजन्स वगैरह हो आप उनसे बात करें, आपके फ्रेंड्स हों जो हायर क्लास में उनसे अगर आपसे पूछें, तो क्लास जो इलेवेंथ होती है वो सभी बच्चों की कमज़ोर हो जाती है। और उस कमज़ोरी का जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि बच्चा वो जो चेंज है उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, उसको इम्बाइब नहीं कर पाता, उसको समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है, ठीक है जी। तो सबसे पहली बात तो आपको वो मैं पहले से आपको आगाह कर दे रहा हूँ, समझा दे रहा हूँ कि वो चेंज आएगा। थोड़े दिनों आप उस चेंज से लड़ेंगे क्योंकि आपके पढ़ने का पैटर्न पुराना पैटर्न था, क्लास टेंथ तक आप जिस तरीके से पढ़ रहे थे वैसा पैटर्न था, आपको पैटर्न तोड़ना पड़ेगा और नए पैटर्न पर आना पड़ेगा, क्योंकि अब जो पढ़ाई है हमारी वो प्योरली एनालिटिकल होने वाली है। चेंज क्या है वो समझा रहा हूँ। टेंथ तक की जो पढ़ाई होती है वो इन्फॉर्मेशन बेस्ड ज़्यादा है, that means उसमें इन्फॉर्मेशन को मगअप कर लो, याद कर लो और उसको एग्जाम में जाके उलट दो, एग्जाम में जाके लिख दो, आपको नंबर मिल जाएंगे। हेंस टेंथ जो सिलेबस है, जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है हिंदुस्तान में, वो क्रैमिंग पर ज़्यादा बेस्ड है। वेयर इज इलेवन ट्वेल्थ का जो पार्ट है और खासकर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए जो रिलेवेंट है, पढ़ने का जो तरीका है, वो पूरा का पूरा एनालिटिकल है। दैट मीन्स आपको समझना पड़ेगा, एक एक चीज़ को समझना पड़ेगा, डेरिवेशंस करने पड़ेंगे, खुद अपना दिमाग लगाना पड़ेगा। क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछेगा कि बताओ कूलम लॉ बताओ क्या है, क्वेश्चन आपसे जो एग्जाम है वो आपसे क्वेश्चन पूछेगा जो एप्लीकेशन ऑफ चीज़ों पर बेस्ड होंगे, जो एप्लीकेशन ऑफ कंसेप्ट्स पर बेस्ड होंगे। हेंस कंसेप्ट या डेफिनेशंस नहीं पूछी जाएंगी, उनके एप्लीकेशंस होंगे। और वो एप्लीकेशंस को समझने के लिए आपको बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हैं जो करने पड़ेंगे, जो अब तक आपने उतने नहीं किए हैं। तो क्लास टेंथ तक का बच्चा थ्योरिटिकली थ्योरी पढ़ने वगैरह में तो अच्छा है, पर क्वेश्चन सॉल्विंग अभी उसका उतना एप्टीट्यूड डेवलप नहीं हुआ है, तो वो एप्टीट्यूड आपने डेवलप करना होगा। हेंस बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं जो आपको करने होंगे डेली बेसिस पर। आप एक रेगुलर स्ट्रीम, एक रेगुलर तरीके से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होगा, तो ही आप आप कुछ उम्मीद बनेगी, तो ही हम कुछ कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप आईटी की तैयारी कर रहे हैं या मान लेते हैं मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं, तो ये दोनों ही एग्जाम बहुत बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेटिव है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो एग्जाम लिखने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, लाखों में संख्या है, और जो सीट्स हैं वो बहुत ही लिमिटेड है, है ना भाई। आईटी की बात करें या उधर हम एम्स की बात करें या मान लेते हैं कि जो अच्छे मेडिकल कॉलेजेस हैं उनकी बात करें, तो सीट बहुत बहुत लिमिटेड है। Hence it is very highly competitive, बिल्कुल कट थ्रोट कंपटीशन है। हेंस उस कट थ्रोट कंपटीशन में अगर आपको परफॉर्म करना है तो ऑब्वियसली आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। दैट मीन्स आपको उतनी मेहनत करनी पड़ेगी जितनी आपने लाइफ में अब तक कभी नहीं की है। इस बात को आप एक्सेप्ट कर लें। इनफैक्ट अगर आप मेरे दृष्टिकोण से देखें, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो यही वो पूरी ज़िंदगी में समय है जिसमें आपको एक्चुअली सबसे ज़्यादा मेहनत करनी है। ये समय में अगर आप ठीक तरीके से काम कर लेते हैं, मेहनत कर लेते हैं, तो फिर आगे की जो जर्नी है ज़िंदगी की वो ईजी हो जाती है, आसान हो जाती है। एक अच्छे कॉलेज का टैग अगर आपको मिल जाता है, एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज का, मेडिकल कॉलेज का टैग मिल जाता है, तो आपकी प्रोफेशनल लाइफ काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है। मैं अपने बारे में अगर बात करूँ तो मेरा नाम मनीष शर्मा है, मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ और मैं आईटी दिल्ली से पास आउट हूँ। नाइन्टी सेवन टू थाउजेंड वन मेरा बैच था और टू थाउजेंड वन ऑनवर्ड्स लगातार मैं बीस साल से बच्चों को प्रिपेयर करा रहा हूँ आईटी और मेडिकल के लिए। और पिछले ग्यारह साल से मैं कोटा में हूँ और बच्चों को गाइड कर रहा हूँ, बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा वक्त बिताया, इनफैक्ट पूरा जीवन ही मैंने बच्चों के साथ बिताया। तो बच्चों की साइकोलॉजी, उनको किस तरीके से पढ़ाना होता है, किस तरीके से किस जंक्चर पर उनसे क्या बात करनी है, तो ये आप धीरे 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 उसमें एक एक्सपर्टाइज है जो हो जाती है, हासिल हो जाती है। उसी अपने एक्सपर्टाइज और अपने अनुभव को मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ठीक है भाई बच्चों, तो ग्यारहवीं के जो बच्चे बेचारे मासूम बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे, इधर कोटा में जब बच्चे आते हैं तो उनको देख के थोड़ा सा दया भी आती है और थोड़ा प्यार भी आता है कि कितने मासूम, कितने छोटे छोटे बच्चे हैं, अपना घर बार छोड़ के इधर कोटा जो है आ जा रहे हैं और अभी इनको आ, कितनी ज़्यादा मेहनत करनी होगी, कितना आग में झुकना पड़ेगा, दिन रात पढ़ना पड़ेगा और सब कुछ भूल जाना होगा लाइफ में, कोई गेम्स नहीं, कोई स्पोर्ट्स नहीं, कोई एंटरटेनमेंट नहीं, सब कुछ ज़ीरो कर देना पड़ेगा और अपना पूरी एनर्जी चैनलाइज करनी पड़ेगी किसी एक एफर्ट की तरफ, किसी एक काम की तरफ। तो ये है जो आपको करना है, धीरे धीरे आप समझ पाएंगे। डरा नहीं रहा हूँ, केवल समझा रहा हूँ कि this is what we are going to do, है ना भाई। आपको इस तरफ चैनलाइज होना होगा। तो धीरे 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 आपको अपने आप को सब तरफ से कंसंट्रेट करके सिकोड़ के सब्जेक्ट की तरफ डालना पड़ेगा, है ना भाई। तो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, या अगर आप मेडिकल के बच्चे हैं तो फिर बायो है, तो आपको एनर्जी इन सब्जेक्ट पर चैनलाइज करनी पड़ेगी। एक बात आपको बहुत स्टार्टिंग में बता देता हूँ बच्चों, ये जो एनर्जी चैनलाइजेशन है, ये जो सारे इंटरेस्ट को एक तरफ ले जाना है, ये केवल और केवल तब हो सकता है जब आपको इंटरेस्ट आ रहा हो, है ना भाई। ये तभी हो सकता है जब आपको पढ़ने में मजा आ रहा हो। तो पहली चीज जो पहले दिन से ही आप पकड़ लें वो ये कि जब भी आप पढ़ने बैठे हैं या क्लास अटेंड कर रहे हैं, मेरी क्लास अटेंड कर रहे हैं या जहां भी हैं वहां क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो वो प्लेजर ड्रिवन होना चाहिए, उसमें मजा आना चाहिए। मजा तब आएगा जब आप उसको समझेंगे, चीज़ों को रटेंगे नहीं। अगर आप समझेंगे तो आपको मजा आना शुरू हो जाएगा। आप अपने खुद के क्वेश्चंस भी बना पाएंगे, आपके खुद के जो मन में जो डाउट हैं, कितने भी उलूल फिजूल डाउट हो, कितने भी out of the context doubt हो, पर वो डाउट को रेफर करेंगे या उस डाउट पर बात होनी चाहिए, तभी जो है आपके मन में वो बातें उस तरीके से पहुंचेंगी। ठीक है जी। तो झिझकना नहीं है, अपने मन में सोचना है, चीज़ों को सोचना है, ऐसा क्यों हो गया, वैसा क्यों हो गया, जहां तक हो सकेगा उन चीज़ों का जवाब आपके जो भी टीचर्स होंगे वो देंगे, या अगर आप मुझसे जुड़ेंगे तो मैं भी कोशिश करूंगा देने की। तो आपको सोचना है, है ना। अब तक हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो हमें ये नहीं बताता था, हमें बताता था कि भाई ऐसा ऐसा इसको याद कर लो, राइट। अब हमें क्या करना है, अब हमें ओरिजिनली सोचना है, तो हमें नए तरीके से चीज़ों को देखना है, सोचना है। एक बेसिक फ्रेमवर्क आपको मिलेगा और बाकी आपने अपनी थिंकिंग कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करना है, अपने एनालिटिकल एबिलिटीज़ को डेवलप करना है। दोनों ही एग्जाम में जो मेन चीज़ चेक होती है वो ये है, है ना भाई। इधर कोटा में बच्चे साल दर साल, साल दर साल प्रिपेयर करते हैं, कोई रिजल्ट नहीं आता। क्यों नहीं रिजल्ट आ रहा है? क्योंकि ये केवल और केवल हार्ड लेबर पर डिपेंड नहीं है। हार्ड लेबर के साथ साथ ये एग्जाम एक और दूसरी चीज़ चेक करता है और वो है analytical abilities, is it not. तो वो आपने साइड बाय साइड डेवलप करनी है और उसको डेवलप करने का सबसे अच्छा तरीका है क्वेश्चंस। ब्रेनस्टॉर्म करो, क्वेश्चंस को ट्राई करो, ज़्यादा से ज़्यादा सोचो। जितना ज़्यादा आप सोचोगे उतना ज़्यादा आपका ब्रेन अपने आप ही मैच्योर होता जाएगा, उतने आप ही फर्टाइल होता चला जाएगा और बेहतर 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 होता चला जाएगा। तो ये पहली चीज़ थी जो थी कि एक झटका है जो आपको लगने वाला है, उस झटके को आप पहले से समझ लें और उस झटके का आप बेस्ट बेनिफिट जो उठाएं, उठा सकते हैं वो उठाएं। दूसरी, जैसे कि मैंने अभी आपसे कहा कि बहुत बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करनी होगी, उतनी मेहनत करनी होगी जितनी मेहनत आपने कभी नहीं की है अपनी लाइफ में, तो वो तैयार हो जाए उस पर, उस मेहनत। और वो भी एक दिन नहीं करनी है आपको, लगातार करनी है। दो साल तो कम से कम करनी करनी है। तो दो साल लगातार आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। ऑब्वियसली ये मेहनत तभी हो पाएगी जब हमारे पास कुछ एनर्जी सोर्स हो जहाँ से हमें एनर्जी मिलती हो, इज इट नॉट. तो दूसरा पॉइंट जो मैं रख रहा हूँ वो ये कि आपके अपने परिवार में हो सकता है कि आपके पेरेंट्स, और हो सकता है कि आपके रिलेटिव्स, या हो सकता है कि आपके कजन्स, या आपका खुद का जो भाई है या बहन है, अगर वो कहीं भी किसी भी अच्छे प्रोफेशनल कॉलेज से पास आउट हैं, आईआईटी से पास आउट हैं, एम्स से पास आउट हैं, या और किसी अच्छे प्रोफेशनल, मान लेते हैं आईएएस वगैरह हैं या इस तरह का कुछ है, अच्छे प्रोफेशनली क्वालिफाइड हैं, तो आप उन लोगों से मिलें, उन लोगों से बात करें और उन लोगों से बातचीत करने का एक चैनल बनाएं। मान लेते हैं अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो जो आपके टीचर्स हैं उन टीचर्स से मिलें, मुझसे मिलें, मुझसे बात करें।
और एक एनर्जी सोर्स से एनर्जी को ड्रॉ करें, इज नॉट। आपको इंस्पिरेशन मिलना चाहिए, आपको लगातार इंस्पिरेशन की ज़रूरत है, नहीं तो क्या होगा कि इतनी ज़्यादा एनर्जी के साथ काम बहुत लंबे समय तक करना बहुत भारी हो जाता है। हेंस आपको एक इंस्पिरेशन चाहिए। पेरेंट्स ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, या एल्डर ब्रदर सिस्टर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। इधर कोटा में बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए तो उनके जो भाई हैं जो आईटी में हैं या दूसरी जगह पर हैं, वो उनसे लगातार मिलने दो तीन, हर दो तीन महीने, हर दो तीन महीने में आते रहते हैं, फ़ोन के साथ कॉन्टैक्ट रखते हैं, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप आपके, आपके, आपका जो चल रहा है, जो चीज़ें वो आप कम्युनिकेट करें और उसमें जो जो इंप्रूवमेंट हो सकता है वो ऐसे किसी प्रोफेशनली क्वालिफाइड इंसान से इनपुट लेते रहें, सो that आपको आगे का रास्ता थोड़ा सा गाइड होता रहे। ठीक है जी। तो दूसरा काम ये करना है कि आप परिवार कहीं भी कोई भी अगर इस तरह का व्यक्ति हो जो इस तरह के प्रोफेशनली क्वालिफाइड है तो उसको एक इंस्पिरेशन सोर्स की तरह देखें, हमें भी ऐसा बनना है, ऐसा आपके अंदर इच्छा जागेगी जब आप उनसे बात करेंगे तो हमें भी इस तरह की ज़िंदगी जीनी है, हमें भी ऐसा बनना है। सही है बच्चों, हम हिंदुस्तान में हैं और आपको समझ में बहुत अच्छे से आता है कि बहुत बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। ऐसे में एक अच्छे कॉलेज का साथ होने से आपकी ज़िंदगी बहुत कंफर्टेबल फाइनेंशियली भी और वैसे भी हो जाएगी, है ना भाई। पैसा तो आप कमा ही लोगे, पर एक अच्छा कॉलेज जैसे खासकर आईआईटी या अगर मैं एम्स की बात करूं तो वहां पर जब बच्चा जाता है, वहां जब पढ़ता है तो उसके पूरा का पूरा एक ट्रांसफॉर्मेशन होता है, साइकोलॉजिकली वो पूरा का पूरा बदल जाता है, सक्सेसफुल कैसे हो वो सीख जाता है ऐसी जगहों पर जाके, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इज नॉट सक्सेस एक तरह का साइंस होता है, है ना भाई। कुछ कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे आपको हार्ड वर्किंग होना चाहिए, आपको मेहनती होना चाहिए, है ना भाई, और आपको एकदम क्रिटिकल थिंकिंग आपके अंदर होनी चाहिए। ये सारे कुछ पैरामीटर्स हैं, out of the box thinking होनी चाहिए, जो किसी इंसान को सक्सेसफुल बनाते हैं, जो कोई भी प्रोफेशनल कॉलेज सिखा देता है। उसका तरीका ये होता है, उसके, उसका जो करिकुलम चल रहा है वो ऐसा होता है कि वो आपको सिखा देता है कि कैसे लाइफ में सक्सेसफुल हो। एंड हेंस इसी यही रीजन है जिसकी वजह से इन प्रोफेशनल कॉलेजेस से जो क्वालिफाइड बच्चे होते हैं वो लाइफ में बहुत सक्सेसफुल होते हैं, जिस वजह से आप जाना चाह रहे हैं, आप आईटी जाना चाह रहे हैं, आप अच्छा मेडिकल किसी कॉलेज में जाना चाह रहे हैं, आप एम्स से पास आउट होना चाह रहे हैं। क्यों ऐसा आप चाह क्यों रहे हैं? क्योंकि ये जो कॉलेजेस हैं, ये कॉलेजेस क्या कर देते हैं, ये कॉलेजेस टर्न कर देते हैं, ये मेटामॉर्फोसिस कर देते हैं, एक को दूसरे में बदल देते हैं, इज इट नॉट? जैसे कोई लोहा हो और टच हो जाए और सोना, हमने कहानियां सुनी ना भाई, पारसमणि होती है, लोहा टच हो जाए सोना बन जाता है। तो ये एक्चुअली पारसमणियां हैं और इनसे अगर आप टच हो जाएंगे तो आप डेफिनेटली सोना बन जाएंगे, पर वो कैपेबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है दो साल की प्रिपरेशन प्रोसेस है, ये एक्चुअली प्रिपरेशन प्रोसेस आपके ट्रांसफॉर्मेशन का हिस्सा है। इस, इस तैयारी से आप ट्रांसफॉर्म होंगे। अगली बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि ये एक लाइफ चेंजिंग इवेंट आपकी लाइफ में बनने वाला है। आपकी पूरी की पूरी ज़िंदगी ट्रांसफॉर्म होगी अगर आप प्रिपरेशन करते हैं दो साल, तो पूरी ज़िंदगी आपकी बदलने वाली है। आप टेंथ तक जैसे थे अब आगे वैसे नहीं रह जाएंगे, आप बड़े हो जाएंगे। समय आ गया है आपके बड़े होने का, आप अपने पैरों पर खड़ा होना सीख जाएंगे। हेंस कोई कसर आपने नहीं छोड़नी है, जितनी आपके अंदर ताकत है वो ताकत धीरे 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 झोंकते जानी है, धीरे धीरे स्लोली स्लोली चलना है, क्योंकि तो अभी टेंथ से इलेवंथ में ही आए हो, स्लोली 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 आपको वो खींचता जाएगा, आपका इंटरेस्ट आपको खींचता जाएगा और आपका अपने आप ही जो टेन्योर है पढ़ने का वो धीरे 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 बढ़ता चला जाएगा। ठीक है जी, इन सब चीज़ों को क्लोजली वॉच करना है और एंजॉय करना है, बोझ की तरह नहीं करना है। बोझ की तरह किया तो लंबे समय नहीं कर पाएंगे, एंजॉय करना है। क्वेश्चन नहीं भी हुआ है तो उसको भी देखना, अरे यार ऐसे कैसे हो गया, अभी भी नहीं हुआ, जूझना है उसके साथ। जैसे बचपन में हाइड एंड सीक खेलते हैं ना, लुका छुपी खेलते हैं, कोई कहीं छुप गया है और हमने सब जगह ढूंढ लिया, वो मिल नहीं रहा है, तो क्या आप रोएंगे बैठ के कि अरे नहीं मिल रहा है अब क्या करूं, हार गया मैं, थक गया, ऐसा करेंगे या और इंटरेस्ट के साथ उसको ढूंढेंगे? आप और इंटरेस्ट के साथ उसको ढूंढेंगे, इज इट नॉट? तो बिल्कुल उसी प्लेफुल मैनर से, जिस प्लेफुल मैनर से हम या छोटे बच्चे गेम खेलते हैं, बिल्कुल उसी प्लेफुल मैनर से इस प्रिपरेशन प्रोसेस को लेना है। अगर आपने ऐसा लिया तो आपको बहुत मजा आने वाला है, है ना भाई। जो चीज़ें समझ में आएंगी उससे तो मजा आएगा ही आएगा, जो क्वेश्चंस नहीं होंगे वो भी आपको चैलेंजिंग सिचुएशन देंगे और उस चैलेंज को जब आप फेस करेंगे तो आप और स्ट्रांग हो जाएंगे। चैलेंज जब भी आता है लाइफ में वो दो ही चीज़ें कर सकता है, या तो आपको पूरी तरीके से किल कर देगा या आपको बहुत स्ट्रांग कर देगा। अपने को स्ट्रांग होना है, अपने को फिटेस्ट बनना है, है ना भाई। तो ये प्रिपरेशन धीरे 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 आपको बहुत ताकतवर और बहुत स्ट्रांग बना देगी। मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैं क्लास टेंथ तक एक बहुत ही एवरेज स्टूडेंट था। इलेवेंथ क्लास में जब मैं आया तो मुझे आईटी का नाम भी नहीं पता था कि आईटी क्या होता है। मेरे कुछ फ्रेंड्स आईटी की तैयारी कर रहे थे तो वो कुछ क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व किया करते थे, तो मैंने भी उनके साथ वो क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करने शुरू किए तो मुझे बड़ा मज़ा आने लगा। मेरे पेरेंट्स की तरफ से कोई फोर्स नहीं था, ना ही हमारे पूरे परिवार में कोई भी आईटी गया था और मुझे तो पता भी नहीं था कि आईटी क्या होता है, पर मुझे क्वेश्चंस में इंटरेस्ट आने लगा। वो जो इंटरेस्ट है वो इंटरेस्ट ने मुझे खींचा। वही मैं आपको बात समझा रहा हूँ। अगर आपको इंटरेस्ट आने लगे, अगर आपको मज़ा आने लगे तो वो मज़ा आपको खींचता चला जाएगा। तो मेरे साथ उल्टा हुआ, मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं था आईटी का, पर वो सब्जेक्ट का इंटरेस्ट मुझे अपने आप खींचता चला गया, खींचता चला गया। तो मैंने कहा यार ये बोर्ड के अलावा ये क्या चीज़ें हैं जो इतनी ज़्यादा मज़ेदार हैं, जिसमें बोर्ड की बुक्स में तो इस तरह का कुछ भी नहीं है, ये ये क्या चीज़ है। तो फिर उसकी तरफ अपने आप अपने आप जाता रहा और मेरा सिलेक्शन आईटी में हुआ 97 ईयर 97 में, विदाउट एनी प्रोफेशनल हेल्प। मैं किसी कोचिंग में नहीं गया, मैं कहीं नहीं गया, मैंने केवल सेल्फ स्टडी से आईटी क्रैक किया। ठीक है जी, वो डिटर्मिनेशन की वजह से हुआ और उस समय एग्जाम सब्जेक्टिव था। आज की डेट में एग्जाम ऑब्जेक्टिव है, आज की डेट में एग्जाम ज़्यादा जटिल है, ज़्यादा कॉम्पिटेटिव है। हमारे टाइम में तीन लाख बच्चे एग्जाम लिखते थे, आपके टाइम में पंद्रह लाख बच्चे एग्जाम लिख रहे हैं। तो जो कॉम्पिटिशन का लेवल है वो बहुत ज़्यादा हो गया है। आज की डेट में विदाउट एनी प्रोफेशनल हेल्प बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है आईटी या मेडिकल को क्रैक करना। It is next to impossible. Hence समझदारी इसी में है कि आप एक सही कोच का चुनाव करें। अगला जो मैं पॉइंट रखने वाला हूँ वो ये कि अगर आपको सक्सेसफुल होना है, अगर आप चाहते हैं कि आप मेहनत करने वाले हैं इन दो साल, वो मेहनत सही आ, सही डेस्टिनी तक पहुंचे, तो you should be very cautious and very careful about the coach that you are about to choose. और जिस तरह की सिचुएशन अभी हिंदुस्तान में है कोरोना के चक्कर में, तो आप फिजिकल कोचिंग में लगता नहीं है सिनेरियो क्या फिजिकल कोचिंग में जा पाएंगे अभी हाल फिलहाल कुछ महीनों तक। हेंस आपको ऑनलाइन कोचिंग की तरफ जाना चाहिए। ऑनलाइन वैसे भी पढ़ने का ज़्यादा बेहतर तरीका है क्योंकि आप रिवाइज कर सकते हैं, पीछे के लेक्चर्स को देख सकते हैं। और अगर हम ऑनलाइन कोचिंग की बात करें तो ऑलरेडी ईटोस, मैं ईटोस में हूँ और ईटोस पिछले दस सालों से ऑनलाइन में लीडर है, है ना, नंबर वन ऑनलाइन में है इंडिया में।
etoos, तो आप etoos की उसका बेनिफिट उठाएं, है ना भाई, और उसका फ़ायदा लें। जो हमने एक्सपर्टाइज गेन कर ली है पिछले दस सालों में, उन उन एक्सपर्टाइज का आप सीधे सीधे बेनिफिट उठाएं कि नहीं ऐसे लोगों के चक्कर में ना पड़ें जो अभी पहली पहली बार ऑनलाइन फील्ड में उतर रहे हैं, क्योंकि टाइम लगता है हर चीज़ को समझने में और उसको एग्जीक्यूट करने में समय लगता है। ऑलरेडी हम दस सालों से ये काम कर रहे हैं, तो आप ऑनलाइन कोर्सेज, etoos के ऑनलाइन कोर्सेज में रजिस्टर करें। तो क्लास इलेवेंथ के अगर मैं अब अपने कोर्सेज की बात करूँ, मैं M S sir Manish Sharma sir, तो मैं अगर अपने कोर्सेज की बात करूँ तो क्लास इलेवेंथ के लिए दोनों ही स्ट्रीम में मेरे कोर्सेज फ्लोट हो रहे हैं, दोनों कोर्सेज पब्लिश हो गए हैं। तो JEE के लिए that means mains plus advance के लिए, और मेडिकल के लिए that means NEET के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी वन की मैं बात कर रहा हूँ, नेक्स्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, तो twenty twenty one mains plus advance, sorry twenty twenty two की मैं बात कर रहा हूँ, तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए मेंस प्लस एडवांस और इधर आपके NEET के लिए क्लास इलेवेंथ के मैं कोर्सेज ऑलरेडी रिकॉर्ड करने शुरू कर दिए हैं, तो वो आप उनको अवेल कर सकते हैं, देख सकते हैं। कोर्स कैसे चलेगा, तो ये कोर्स बाय दिसंबर तक हम इसको फिनिश करेंगे। इस कोर्स में आपको जो टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स मैं दूंगा वो total number of lectures would be close to two twenty five से टू फिफ्टी के बीच, फ्लेक्सिबल है, ज़्यादा ही हो जाएंगे इसे। टू ट्वेंटी फाइव से टू फिफ्टी के बीच हम टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स हैं जो देंगे। रन कैसे ये किस तरह से काम करेगा, तो होगा ऐसा कि आ, मैं आपको पढ़ाऊंगा, एक शेड्यूल होगा पूरा, वो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया, वो आप उसको देख सकते हैं। वो शेड्यूल काफ़ी हद तक आपके आ, मैंने बोर्ड के साथ सिंक्रोनाइज करके रखा है, सो that आपको स्कूल में भी बेनिफिट उससे पहुंचे, तो वो आप बिफोर हैंड उस शेड्यूल को देख सकते हैं। और लेक्चर्स रहेंगे, हर लेक्चर के साथ एक एसोसिएटेड डीपीपी होगा जिसमें जो मैंने उस दिन पढ़ाया है रेलेवेंट क्वेश्चंस होंगे। लेक्चर के बाद आपको वो डीपीपी सॉल्व करना है। अच्छा, जो भी यूनिट शुरू होगा, जैसे मान लीजिए, तो उस पूरे यूनिट की एक शीट होगी जो आपको शुरू में ही मिल जाएगी, जिसमें थ्योरी होगी थोड़ी और फिर एलैबोरेट क्वेश्चंस होंगे, सब तरह के क्वेश्चंस होंगे जैसे आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आते लोगों की बात कर रहा हूं मैं, मेडिकल वाले लोगों की बात भी कर रहा हूं और IT वाले लोगों की बात भी कर रहा हूं। शीट मिलेगी आपको, डीपीपी मिलेगी, नंबर ऑफ लेक्चर्स होंगे और हर लेक्चर में आपको पहले से पता होगा कि इस लेक्चर में सर ये चीज़, इस लेक्चर में सर न्यूटन लॉ पर बात करने वाले हैं, इस लेक्चर में सर फ्रिक्शन पर बात करने वाले हैं, वो आपको पहले से बिफोर हैंड पता होगा, तो आप उसको अकॉर्डिंगली देखें। अच्छा जी, इसके there would be certain quizzes बीच बीच में हम लेंगे, plus there would be test. Her third week में आपका एक टेस्ट होगा। जो टेस्ट है ये नेशनल लेवल पर होगा, पूरे इंडिया में जो जो बच्चे जहाँ जहाँ भी हैं इस कोर्सेज को अवेल करेंगे वो ये टेस्ट लिखेंगे और हम नेशनल लेवल पर प्लॉट करके आपको आपका जो रैंक है वो प्रेडिक्ट करेंगे, बताएंगे। इतना ही नहीं, आपके टेस्ट में जो वीकनेसेस हैं, जो एरियाज आपके वीक हैं, उन एरियाज पर हम आपको सपोर्ट भी पहुंचाएंगे। हर एक इंडिविजुअल बच्चे का हम एक प्रॉपर फ्लो चार्ट बनाएंगे और उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करेंगे। आपके होमवर्क और डीपीपीज की भी प्रॉपर मॉनिटरिंग की जाएगी, सो that आप घर बैठ के जब ये कोर्स ले रहे हैं तो आप बिल्कुल वैसा ही पढ़ें, उसी तरीके से पढ़ें जैसे फिजिकली अगर कोई बच्चा कोटा में आता वो जिस तरीके से पढ़ता, बिल्कुल एग्जैक्टली आपको ऑनलाइन मोड में पढ़ाया जाएगा etoos की तरफ से, राइट। तो ये प्रोग्राम इस तरीके से डिजाइन किया गया, इस तरह से बनाया गया, सो that आपको कोटा आने की या कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सारी फैसिलिटीज़ जो अगर आप कोटा आते या किसी भी दूसरी अच्छी जगह पर जाते पढ़ने के लिए, वो सारी फैसिलिटीज़ जो आपको मिलती, वो फैसिलिटीज़ आपको घर बैठे ही मिल रही हैं, आपको कहीं आने जाने की ज़रूरत नहीं। आपको केवल एक काम करना है कि चुपचाप बैठ के पढ़ना है, है ना भाई। तो सब कुछ आपको सारे लेक्चर्स, डीपीपीज, शीट, टेस्ट, सब कुछ सिंक्रोनाइज्ड तरीके से एक पूरे पैकेज की तरह मिलेगा। आपको चुपचाप से उसको बैठ के पढ़ना है और समझ लेना है, ठीक है भाई बच्चों। बुक्स की बात अगर करें तो अगर आप बुक्स रेफरेंस को अगर देखें तो आप एनसीईआरटी जो सीबीएसई की बुक्स हैं उनको रेफर करेंगे ही ऑब्वियसली, तो वो बुक्स आपको रेफर करनी है। उसके अलावा अगर आपको कुछ रेफर करना है तो वो है एच सी वर्मा। अगर आप H C V concept of physics करके किताब आती है, पार्ट वन पार्ट टू दो, उसमें जो पार्ट वन है वो अभी आपके लिए रेलिवेंट है, वो आप मार्केट से परचेस कर सकते हैं। उसमें ठीक ठाक थ्योरी दी हुई है, तो अगर आप पहले से पढ़ना चाहते हैं कुछ तो H C V is the right place. दोनों ही लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ से आप पढ़ेंगे तो वो आप एच सी वी को रेफर कर सकते हैं, तो उससे आपको थोड़ा सा रिलेटिवली फायदा होगा, ठीक है भाई बच्चों। इस तरह से ये प्रोग्राम रन करेगा, चलेगा। आपको सेमी लाइव नेचर में ये प्रोग्राम होगा। दैट मीन सेमी लाइव का मतलब है कि मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ अगर आज, तो आपको दो दिन बाद वो लेक्चर मिल जाएगा और आप उसको फिर अवेल कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है जी। लेक्चर्स को आप बिल्कुल उसी तरीके से, उसी शिद्दत के साथ, उसी इंटेंसिटी के साथ पढ़ेंगे जिस इंटेंसिटी के साथ आप सच में अगर आप कोचिंग में होते, मैं आपको पढ़ा रहा होता, तो आप जिस तरीके से क्लास में जिस डिसिप्लिन के साथ रहते वैसे ही आप लेक्चर्स को सुनेंगे, पढ़ेंगे और उनसे समझने की कोशिश करेंगे। मैं इमेजिन करूंगा कि आप मेरे ठीक सामने, मैं जब बोल रहा हूं तो मैं इमेजिन करूंगा कि आप मेरे सामने बैठे हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आप इमेजिन करेंगे कि मैं आपके सामने, जब आप मेरे वीडियोज़ देखेंगे तो आपको इमेजिन करना है कि मैं आपके सामने हूँ, आपको वॉच कर रहा हूँ, आपको देख रहा हूँ, आपको मॉनिटर कर रहा हूँ, ठीक है भाई, करेक्ट है। तो आपको, आप देखेंगे आपको खूब सारा बेनिफिट, खूब सारा फायदा इन चीज़ों से होने वाला है। तो ये कुछ बातें थी जो मुझे करनी थी आपको, आपके साथ। साथ साथ में आपने <clears throat> क्लास नोट्स बनाने ही है, जैसे जैसे आपने लेक्चर्स को वॉच करना है क्लास नोट्स बनाने हैं, उसके साथ में क्लास नोट्स, और क्लास नोट्स अच्छे होने चाहिए क्योंकि वो रिवीजन करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्लास नोट्स के अलावा आपको एक सेपरेट डायरी भी बनानी है जिसमें जो मेन मेन कंसेप्ट आपको मैं बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, मेन फॉर्मुलेज जो हैं और जो मेन कंसेप्ट है उनको छोटा छोटा पॉइंट वाइज नोट करना है, सो that उससे क्या, उससे फ़ायदा क्या होगा कि वो एक तरह का सार बन जाएगा, है ना भी। और फिर वो जो सार हो जाएगा उस, उस सार से, उस समरी से वो जो, जो भी चीज़ है उसको हम आसानी से रिवाइज कर पाएंगे अच्छे तरीके से। जैसे न्यूटन लॉज है तो मेन मेन जो बातें हैं वो हमने लिख ली। अब न्यूटन लॉज रिवाइज करना है तो ये नहीं कि आप एच सी वर्मा खोल के बैठ गए, एनसीईआरटी खोल के बैठ गए या क्लास नोट्स खोल के बैठ गए। वो जो समरी है उस समरी को आप देखें पंद्रह मिनट में आपका न्यूटन लॉ रिवाइज हो जाएगा, फिफ्टीन मिनट्स लगेंगे हार्डली। इस तरीके से क्विक रिवीजन का ये प्रक्रिया आपको करनी है। तो ये जो, इसीलिए मैंने इसका नाम दिया है सिलेक्शन डायरी, क्योंकि यही डायरी है एंड में जो आपका सिलेक्शन करेगी। मेरा सिलेक्शन भी इसी डायरी ने ही कराया था, मैंने खुद इस तरह का एक चीज़ मेंटेन की थी और मैंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ तीनों ही जगहों पर इसका इस्तेमाल किया और मुझे बहुत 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 ज़्यादा फायदा हुआ। तो गुरु मंत्र मैं आपको स्टार्टिंग में ही दे दे रहा हूँ कि अगर आप ऐसा करते हैं तो जैसा बेनिफिट मुझे पहुँचा था वैसा ही बेनिफिट आपको भी इसकी मदद से पहुंचेगा। ठीक है भाई बच्चों, ऐसा है। तो कोर्सेज ऑलरेडी आ चुके हैं मेरे, तो आप इन कोर्सेज को अवेल करें, कोर्सेज परचेस करें। बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पर Etoos, and we are very thankful to Etoos कि वो इतने अफोर्डेबल प्राइस पर सभी बच्चों के लिए जो ऑल अक्रॉस द इंडिया है इन कोर्सेज को लेकर आ रहा है। तो बहुत अफोर्डेबल प्राइस है, उन अफोर्डेबल प्राइस पर ये कोर्सेज आ रहे हैं, तो आप इन कोर्सेज को लें और फिर मेरे साथ जुड़ें। जो बच्चे इन कोर्सेज को लेंगे उन उन बच्चों का मैं ग्रुप बनाऊंगा सेपरेटली, और उस ग्रुप की मदद से आप मुझसे ज़्यादा फ्रीक्वेंटली बात कर पाएंगे, डिस्कस कर पाएंगे, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है उन पर बात कर पाएंगे। आप मुझे टीचर की तरह ना लेकर अपने एक फैमिली मेम्बर की तरह, एक बड़े भाई की तरह लें और बिना हिचक, बिना डर, बिना किसी इनहिबिशंस के मुझसे बात करें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके मन से वो जो डर है वो निकल जाए, है ना भाई। वो जो डर है सब्जेक्ट का या टीचर का या जिस भी चीज़ का, वो बिल्कुल डर आपके मन में से निकल जाए तो ही लर्निंग होगी। Without fearlessness learning is very very difficult, right. तो मेरी आपसे बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको आपके नियर फ्यूचर के लिए। सोच समझ के आप डिसाइड करें कि आपको लाइफ में क्या करना है। हाथ पे हाथ रख कर ना बैठे रहें, इंतज़ार ना करें कि कब ये खुलेगा एंड ऑल। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आ जाएं और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर obviously Etoos is the only choice that you have. और मेरा मनीष शर्मा नाम है, तो मेरे कोर्सेज परचेज करें और उसका भरपूर लाभ उठाएं। मैं खुद आईटी से हूँ, आईटी पहुँचें और मेडिकल के जो बच्चे हैं एम्स वगैरह के लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो प्रोफेशनल कॉलेज से जो पास आउट होता है वो आपको बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर सकता है, क्योंकि उसको मालूम होता है कि किस तरह की चीज़ें हैं, उसको मालूम होता है अंदर की ज़िंदगी भी क्या है। जो अंदर गया नहीं वो आपको गाइड भी कैसे करेगा, इज़ नॉट. एक एक कोच जो खुद प्लेयर रहा है उसका मुकाबला ही नहीं है कोई, क्योंकि उसको थ्योरेटिकल भी पता है और उसको प्रैक्टिकल भी पता है, उसको दोनों चीज़ें पता है, इज़ नॉट. हेंस अपने कोच का चुनाव सही तरीके से सोच समझ के करें। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरी बातों को बहुत प्यार से आपने सुना, थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।